मिजपूर के पड़वे में इस तित सिवलोक मंदिर के प्रांगड़ों महाशिवरात्री के पावन अवसर पर विगत वशुक की भाती इस वर्स भी देव के देव महादे और माता पार्वती का भव सिंगार्व महादीब दान हुआ भगवान शिव के दर्शन तथा जल चड़ाने के लिए 1000-2000 के तादात में शद्धुहालों की भीर सुबह से रात तक लगी रही भगत शिव जी को जल चड़ाने के लिए प्रविस द्वार से ही लंबी लाइन लगा कर खड़े रहे भगतों में दर्शन करने के उत्सुकता जलक रही थी साम के समय देव के देव माता आदिशक्ती माता पार्वती का विवाह कारक्रम संपन हुआ और एक हजार आठ दीपो को प्रजुलित करके पूरे शिव लोग प्रांगर को सुसोभित किया गया महादेव के प्रिय भोज भंग को अर्पित कर भगत जंच शिव के विवाह में नाचते और जूमते दिखे भगतों में काफी उत्साव धार्मिक्ता का भाव देखने को मिला शिव लोग मंदिय समीती के सरवे सरवा रमाशंकर मोदनवाल द्वारा पहला दीप जलाकर शिव पार्वती वंदना किया गया पपू शर्माद्वारा सिवार्ति का कायरक्रम संपन हुआ कायरक्रम का संचालन समस्त ग्राम वासियों के सहयोग से किया गया जिसमें बंटी मोधनवाल आकाश अगरहरी सौरब मोधनवाल मोहित कुमार दिलिप आदी सामिल रहे आप लोगों से सब्रविवेदन है कि मापार बची के प्रेंडर में आकर प्रसाद लेकर लिखर जाएं क्योंकि प्रसाद आप लोग मेहलेंगे तो हम लोगा जो यहां के सलावट किया गया वह धुरा रह जाएगा प्रसाद बहुत ही प्रसाद लेकर तभी जाएं और भब को उसे खुशी की बाते हैं कि यहां पे हर लोग जोटे बच्चे से लेकर मताओं पाने हम आए हुए सभी दूट राज के लोग यहां के उपस्तित है इन लोगों के सहोग से प्रभू की किपा से बोले बबा की अज यहां पे अकारकन परुती भफ तरीके से संपन्न हो रहा है सब लोग खुशी खुशी यहां कारिकन संपन्न करा रहे हैं आप लोगों का सहोग हमा को भी अभाली है और पुशाद लेकर विए अब निग जाए क्योंकि प्रसाद बहुत ही करूरी है अगर प्रसाद बह और प्रसाद लाओ अर नहोड है